आदेश आदेश, जय श्री महाकाल, जय माँ कामाख्या। हम गुरु कराल रुद्र तारा कौलाचार्य जी आप सभी का पुनः स्वागत करते हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल Mha tantra gyaan 2022 के अंदर। माँ भगवती भवतारिणी महाकाम रूपिणी कामेश्वरी देवी आप सभी का कल्याण करे। तंत्र साधना के क्षेत्र में हम गुरु कराल रुद्र तारा कौलाचार्य जी आज आपको एक ऐसी गुप्त देवी, गुप्त शक्ति के बारे में बताने वाले हैं जिसका वर्णन ना तो कहीं भी इंटरनेट पे, ना तो कहीं भी किताबों में, ना ही आप लोगों को पूरे यूट्यूब पे कहीं इसका कोई वर्णन नहीं मिलने वाला है, बिकॉज इसके बारे में लोग जानते ही नहीं है। इस देवी के बारे में कोई भी आपको अच्छे से जानकारी नहीं दे सकता। ये देवी जो है माँ शीतला की मानस पुत्री बोली गई है। माँ शीतला की एक महाकलाओं में से एक है। इस देवी का नाम है देवी रक्तवती। रक्तवती देवी का वर्णन काम क्षेत्र में और कामाख्या तंत्र में बहुत ही गुप्त विधान से बोला गया है। कामाख्या मंदिर के अंदर माँ भगवती शीतला के साथ माँ देवी रक्तवती का पूजन किया जाता है। रक्तवती को मूल रूप में आपके दिल के रोगों की देवी, आपके हृदय चाप की, रक्त चाप की देवी, आपके जो है बुखार की देवी, खसरे इत्यादि की या जॉन्डिस की देवी बोला गया। ये वो देवी होते हैं जिसका नियंत्रण आपके बुखार के ऊपर और आपके जो है दिल के दौरे के ऊपर होता है या दिल के अंदर प्रवाह होने वाली रक्त गणिकाओं के अंदर होता है। खून की कमी जिसको होती है या फिर जिसको मतलब मेंसेस सही तरीके से नहीं आते, जिसको रक्त रक्तचाप की प्रॉब्लम होती है या फिर जिसको जो है कैंसर इत्यादि की, ब्लड कैंसर इत्यादि की प्रॉब्लम होती है या फिर जिसका बुखार नहीं टूटता है, फीवर इत्यादि ज़्यादा रहता है, उन लोगों को इसकी आराधना करनी चाहिए। आपने देखा होगा बहुत समय पहले से कि बड़े बड़े साधु सन्यासी जो हुआ करते कि जिनके आशीर्वाद से लोगों के कैंसर तक के रोग ठीक हो जाया करते, लोगों की जो है दिल रक्तचाप की समस्याएं दूर हो जाया करती, दिल के दौरे ठीक हो जाया करते लोगों के, वापस उनको इस प्रकार की कोई समस्या ही नहीं हुआ करती। वो किस प्रकार से नहीं हुआ करती, क्योंकि जो लोग इस देवी को सिद्ध कर लें, इस देवी का यदि झाड़ा इत्यादि भी यदि किसी को लगा दें या फिर इस देवी का जो है यदि किसी को जो है रोग काट दें किसी का, तो उस इंसान के ऊपर यदि कैंसर की बीमारी है, यदि उस इंसान के ऊपर जो है रक्त से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, उसको बुखार ज़्यादा चढ़ता है, बुखार नहीं उतरता है, तो वो सब उतरना, वो सब चीज़ें ठीक हो जाती है। रक्तचाप इत्यादि की समस्या ठीक हो जाती है। जिसको हार्ट हार्ट इत्यादि की जिसको ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, हार्ट वगैरह जिसका फेलियर हो जाता है, उन लोगों को इस देवी की आराधना करना चाहिए। कामाख्या तंत्र में और काली तंत्र में, शास्त्र में इस देवी को सदैव से ही बड़ा ही जो है योग्यमयी देवी के रूप में जो है जाना जाता है। इसकी लीला और इसकी महिमा अपरंपार होती है। इसका आज तक चित्र भी यूट्यूब पे या इंटरनेट पे साझा नहीं किया गया है, लेकिन हमारे द्वारा आज पहली बार आपको इस देवी के दर्शन करवाए जा रहे हैं। इस देवी के एक हाथ में कमल पुष्प और दूसरे हाथ में बाल्टी होती है। ये मूल रूप में देवी आपके रक्त संचार की जो है देवी होती है। इसको जो है महाकला के रूप में जाना जाता है। शीतला माई के आराधना के साथ साथ इस देवी की महाकला के रूप में इसका पूजन किया जाता है। आज शीतला सप्तमी का महाउत्सव है। कल के दिन शीतला अष्टमी का महोत्सव है जो कि शनिवार सुबह ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक रहेगा।
शीतला अष्टमी का महोत्सव, उसके उपरांत नवमी का मुहूर्त चालू हो जाएगा। तो शीतला अष्टमी के महा उत्सव पर हम गुरु कराल रुद्र तारा कौलाचार्य जी आप सभी को माँ रक्तवती देवी, माँ शीतला देवी के उग्र स्वरूप की आराधना आप सभी को बताते हैं कि किस प्रकार से आप सभी माँ रक्तवती की आराधना कर सकते हैं और माँ रक्तवती का आशीर्वाद प्राप्त करके माँ रक्तवती के द्वारा अपने जो है विभिन्न रोगों की ऐसे अपने जो है मुक्ति पा सकते हैं, शारीरिक कष्टों से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। माँ रक्तवती की आराधना करने के लिए जो है ठंडी चीज़ों का मूल रूप में प्रयोग किया जाता है। माँ को ठंडा भोजन अधिक प्रिय है। ठंडा भोजन खाने का रीज़न ये होता है कि जितना आप ठंडा खाते हैं आपको डाइजेस्ट अच्छे से होता है और आपको रक्त संचार इत्यादि की समस्याएँ नहीं रहती। वैसे भी गर्म चीज़ें खाने से या फिर दूषित चीज़ें खाने से ही आपको जो है शरीर संबंधित बीमारियाँ लगती हैं, किंतु जो ठंडा भोजन खाया जाता है उस ठंडे भोजन को खाने से शरीर के अंदर ठंडक बढ़ती है, ताप बाहर का वायुमंडल का जो ताप है इस समय बढ़ जाता है और इस समय इस ताप से बचने के लिए ठंडे भोजन का ही सेवन किया जाता है, जिसके स्वरूप भगवती का आशीर्वाद आपको मिलता है। यदि इस भोजन को करने से पूर्व आप माँ रक्तवती का जाप करते हैं तो आप, आपको माँ रक्तवती की आराधना का पूर्ण फल मिलता है। रक्तवती का मूल रूप में पूजन शीतला अष्टमी के दिन पे किया जाता है। शीतला अष्टमी के, के दिन पे एक रात्रि पूर्व अर्थात आज रात्रि को माँ रक्तवती को जो प्रिय चीजें होती हैं, जो कि मखाने की खीर होती है और मालपुए होते हैं, रबड़ी होती है, साथ में जो है आलू आलू गोभी की या पूरी की सब्जी होती है। आ, माता रानी को जो है मीठे पुए चढ़ते हैं, मालपुए चढ़ते हैं, गुलगुले चढ़ते हैं, पतासे चढ़ते हैं, मीठे रोट चढ़ते हैं। माता रानी को जो चूरी चढ़ती है, माता रानी को जो है देसी घी का हलवा चढ़ता है, माता रानी को जो है देसी छाछ चढ़ती है, जो जिसको लस्सी भी बोला जाता है, दूध जो है दही की दही की लस्सी जो होती है माता रानी का चढ़ता है। माता रानी को ताड़ के जो वृक्ष होते हैं उनका, उनके जो खजूर के जो वृक्ष होते हैं उनका पंखा चढ़ता है माता रानी को, मोर पंखों का माता रानी को पंखा चढ़ता है, कबूतरों का जोड़ा माता रानी को चढ़ाया जाता है, लौंग पतासे गुड़ और साथ में मिश्री का भोग माता को दिया जाता है, कर्पूर लौंग इत्यादि चढ़ाने से माता रानी बहुत प्रसन्न होती है। ये सब चीजें माता रानी को कल के दिन पे जो है चढ़ाई जाती है और आज की रात्रि में इन सब चीजों को एकत्र कर लिया जाता है। एकत्र करने से पूर्व इन सबको लाल कपड़े में बांध करके और जो पकाने वाला प्रसाद है उसको रात्रि को पका करके सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में सूर्योदय होने से पूर्व महामाई के मंदिर में जा करके इसके स्थान पे जाकर के इसको अर्पित किया जाता है, जिससे माँ रक्तवती और माँ शीतला देवी का आशीर्वाद सदा आप लोगों को प्राप्त होता है। इसकी आराधना और इसकी साधना कैसे की जाती है हम ये आपको बताते हैं। इसकी आराधना और साधना शीतला अष्टमी के दिन से ही आरंभ की जाती है। माँ का दिव्य मंत्र होता है जो कि हम यहाँ नहीं बता सकते, माँ रक्तवती और माँ शीतला देवी का। माँ रक्तवती का जो मंत्र होता है उसको जागृत करना पड़ता है। ये मंत्र अधिक भी जो है मतलब जपने की जरूरत नहीं होती। ये मंत्र जो है मात्र सवा लाख में सिद्ध हो जाता है, क्योंकि ये सर्वार्थ सिद्ध होता है और समाज के कल्याण के लिए ये इसकी साधना आराधनाएं ज्यादा की जाती है। इसलिए इस मंत्र को मात्र सवा लाख के पुरुषण पे भी पे भी जो है जगा लिया जाता है। जगाने के उपरांत जो है कुमारियों में जो है प्रसाद इत्यादि बांट दिया जाता है और माता रानी के नाम का जो है जरूरतमंदों को जो है वस्त्र और छाछ इत्यादि का भंडारा इत्यादि किया जाता है इस मंत्र की जागृति के उपरांत। जिस समय यह मंत्र जागृत हो जाए, ये बड़े से बड़े कर्म कर सकता है, जिसको असाध्य रोग होते हैं उनको ठीक कर देता है। यदि किसी इंसान के खुद के ऊपर भी इस प्रकार की कोई प्रॉब्लम है, जिसका बुखार नहीं टूटता है और जिसको जो है रक्तचाप की समस्याएं होती हैं, जिसको ब्लड प्रेशर की समस्या होती है, जिसको खून का एंजाइटी का दौरा पड़ता है, जिसको खून का दौरा पड़ता है, मिर्गी इत्यादि जिसको आती है, मिथलाई आती है जिसको, या फिर जिसको हार्ट फेलियर इत्यादि की प्रॉब्लम होती है, उन सब चीज़ों को जो है भगवती की आराधना से ठीक किया जाता है। और माँ भगवती की आराधना से ये सब बीमारियाँ आप लोगों से कोसों दूर चली जाती हैं। तो माँ रक्तवती की आराधना करिए, घर के अंदर इसका ज्योत बत्ती करिए, इसकी कृपा से, माँ भगवती की कृपा से आप सभी का कल्याण होगा। ये गुप्त देवी की प्रथम बार हमने यूट्यूब के ऊपर कुछ बताया। इस देवी की साधना आराधना करने के लिए हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करें, कोई भी हमें डायरेक्ट कॉल व्हाट्सएप पे ना करें, अपनी बारी का इंतजार करें। 26 तारीख शनिवार के दिन पे दरबार लगेगा, जिसको भी दीक्षा ग्रहण करना हो 26 तारीख को दरबार पे सुबह 10 बजे हमारे पास पहुंच जाए। और दीक्षा में क्या क्या सामग्री लगती है यूट्यूब पे हमने ऑलरेडी बताया बताया ही है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा कि महाकाली दीक्षा में किस किस चीज़ की सामग्री की आवश्यकता पड़ती है। तो यही सब सामग्री लगती है, ये सब बताया गया है। बेसिक कोर्स स्टार्ट करवाए गए हैं, बेसिक कोर्स को आप स्टार्ट आउट कर सकते हैं। बेसिक कोर्स का नेक्स्ट पार्ट भी आप सभी के सामने दिखाया जाएगा, उसको भी आप सभी जो है लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपके पास चैनल से रिगार्डिंग सभी जानकारियाँ समय समय पर पहुँचती रहिए। खुश रहिए, आबाद रहिए, महामाई का नाम जप करते रहिए। इसी के साथ हम गुरु कराल रुद्र तारा जी आप सभी को शीतला सप्तमी और शीतला अष्टमी की ढेरों शुभकामनाएं देते हैं। हमारा आशीर्वाद आप सभी के ऊपर बना रहे। जय माँ।